सभी का BYJU'S exam prep the most comprehensive preparation है फॉर ऑल the examination के आज के इस daily current affairs के सेशन में बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। आज के सेशन में दोस्तों हम लोग डिस्कस करने वाले हैं 4 January 2022 के इंपॉर्टेंट Current Affairs के इवेंट्स को, जो कि हमारे सभी एग्जामिनेशन, चाहे आप यूपी, बिहार, एमपी, झारखंड या किसी भी ऐसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर Current Affairs से जुड़े हुए सवाल पूछे जाते हैं या पूछे जाने की संभावनाएं हैं, उन सभी में हमारा ये सेशन आपके लिए उपयोगी साबित होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस सत्र को और देखते हैं आज की हमारी प्रमुख सुर्खियां। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जो लोग भी इस सेशन को यूट्यूब पे देख रहे हैं, इस सेशन को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए ताकि वो भी हमारे साथ लाइव जुड़े और फिर हम इस सेशन की शुरुआत करते हैं। इसके अलावा अगर आपको ये सेशन पसंद आता है तो इसको लाइक भी जरूर करिएगा। तो very good evening and welcome Neelam, Sneha, Nirupama, Ashutosh, Chanakya, Pooja, Ritika, Ranjeet, Pushpa, Ali Ahmed, Gopal, Anees, Komal, Gyani, सभी का बहुत बहुत स्वागत है। Very good evening and welcome guys. तो चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को और नजर डालते हैं हमारी आज की हमारी प्रमुख सुर्खियों पर। तो आज के सेशन की हमारी पहली न्यूज निकल करके आती है यूआईडीएआई, यानी कि हमारा unique identification development authority of India के द्वारा जो हमारा आधार कार्ड को जारी करता है, उनके द्वारा एक नया और एक बहुत ही बड़ा अपडेट लेकर के आया गया है। अब कोई भी व्यक्ति जो कि किसी दूसरे शहर में रहता है, जिसका अपना खुद का पता आधार कार्ड पे नहीं है, उन सब के लिए हेड ऑफ द फैमिली का कॉन्सेप्ट को लाया गया है। ये हेड ऑफ द फैमिली का कॉन्सेप्ट क्या है जो कि यहां पर लाया गया है, अगर आप देखोगे ये हेड ऑफ द फैमिली का कॉन्सेप्ट ये है क्या जो कि आधार के द्वारा यहां पे लाया गया है, और ये सब उन लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है जो अपने मूल शहर से निकल करके दूसरे शहरों में काम करने जाते हैं, या फिर अगर हम बात करें यानी कि स्टूडेंट्स जो कि बड़े शहरों में पढ़ने के लिए जाते हैं, उनके लिए भी एक परमानेंट एड्रेस के रूप में एक मील का पत्थर साबित होने वाला है। तो क्या है ये पूरी न्यूज डिटेल में जानेंगे आज की पहली न्यूज में। दूसरी न्यूज आती है कैप्टन शिवा चौहान जो हैं भारत की पहली महिला ऑफिसर बन गई हैं जो कि सियाचिन के ग्लेशियर पे डिप्यूट की गई हैं। सियाचिन को अगर आप देखोगे तो दुनिया का हाईएस्ट बैटल ग्राउंड भी कहा जाता है, यानी कि सबसे ऊंचा क्या है हमारा क्या है बैटल ग्राउंड है। तो वहां पर अभी तक कोई भी भारतीय ऑफिसर महिला वहां पर नियुक्त नहीं की गई थी और अब कैप्टन शिवा चौहान जो है पहली भारतीय महिला हैं। तो जानेंगे कैप्टन शिवा चौहान जी के बारे में।
थर्ड न्यूज की बात करें तो इथोपिया के द्वारा अपना पहला एटलस जारी किया गया है, जिसमें वो जीव जंतुओं को जो भी तमाम प्रकार की बीमारियां जो कि हमारे टेसेसे मक्खी के कारण होती हैं, उनकी यहां पर क्या करेगा, उनकी यहां पर मैपिंग करेगा। तो इथोपिया के द्वारा इस एटलस को रिलीज क्यों किया गया है और ये जो टेसेसी मक्खी है जिसकी वजह से ये तमाम प्रकार की बीमारियां वहां के पशुओं में देखी जा रही हैं या पशुओं के अंदर हो रही है, उन सब में हमारा क्या प्रॉब्लम है और क्या समस्याएं हैं उसको हम जानेंगे। और ये एटलस कैसे इथोपिया को इस बीमारी से या इस प्रकार की हमारी महामारी से निकलने में मदद करेगा। चौथी न्यूज आती है India's first green hydrogen blending operation in the piped natural gas network. तो हाल ही में भारत का पहला हमारा हाइड्रोजन ब्लेंडिंग का जो प्रोजेक्ट है, जो हम पीएनजी यानी कि पाइप्ड नेचुरल गैस में करने वाले हैं, उसकी शुरुआत कर दी गई है। तो भारत के किस शहर, किस राज्य में ये प्लांट लगाया गया है और हमारे देश की कौन सी कंपनी के द्वारा इसको लगाया गया है, इसके बारे में भी हम विस्तृत तौर पर चर्चा करेंगे आज की चौथी न्यूज में। पांचवी न्यूज आती है, भारत ने हमारी अध्यक्षता यानी कि लीडरशिप को टेक ओवर किया है एशियन पैसिफिक पोस्टल यूनियन का। तो ये एशियन पोस्टल पैसिफिक यूनियन है क्या, इस संस्थान की स्थापना कब हुई थी, कहां पर इसका मुख्यालय है और भारत हमारा इसका जो मेंबर बना है इसके या इसका अध्यक्ष सॉरी बना है, तो इसके पीछे हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंस है, इस पर भी हम चर्चा करेंगे। छठी न्यूज आती है, यूनाइटेड नेशंस के सिक्योरिटी काउंसिल ने दो नए सदस्यों को पहली बार अपने सुरक्षा परिषद के सदस्य के रूप में, हमारे अस्थायी सदस्य के रूप में यहां पर चुना है। तो कौन से वो दो देश हैं जो पहली बार यूनाइटेड नेशंस के सिक्योरिटी काउंसिल यानी कि सुरक्षा परिषद के हमारे अस्थायी सदस्य बने हैं और यूनाइटेड नेशंस का सिक्योरिटी काउंसिल के जो सदस्य होते हैं उनका चुनाव किस प्रकार होता है, कुल कितने सदस्य होते हैं और उनकी अवधि यानी कि टेन्योर क्या होता है, इन सब बातों पे चर्चा करेंगे आज की छठी न्यूज में। सातवीं न्यूज आती है मणिपुर के अंदर वहां का हमारा एक लोकल फेस्टिवल जिसका नाम है गान नई फेस्टिवल। तो गान नई फेस्टिवल जो है मणिपुर में मनाया जाता है, वहां की कौन सी जनजातियों के द्वारा मनाया जाता है इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे और इस महोत्सव को मनाने के पीछे का उद्देश्य क्या है उसको भी हम यहां पर देखेंगे।
और लास्ट में न्यूज निकल करके आती है वर्ल्ड ब्रेल डे। तो विश्व ब्रेल दिवस हम कब मनाते हैं, मनाने के पीछे का उद्देश्य क्या है, इन सब के बारे में भी चर्चा करेंगे और कब से हमने इसको मनाना शुरू किया इसके बारे में भी हम यहां पर डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस सेशन को और एक एक करके इन न्यूज का विश्लेषण करना स्टार्ट करते हैं। क्लियर? चलिए, जिसका भी नेटवर्क नहीं आ रहा है एक बार आप रिफ्रेश कर लो साहिबा। आई थिंक वीडियो एकदम बिल्कुल क्लियर चल रहा है। जिसका भी वीडियो क्लियर नहीं आ रहा है एक बार अपना रिफ्रेश कर ले, ठीक है। चलिए, तो आज की हमारी पहली न्यूज आती है यूआईडीएआई के द्वारा हमारा हेड ऑफ द फैमिली का कॉन्सेप्ट को यहां पर इनेबल यानी कि इसकी शुरुआत कर दी गई है, जो कि हमारे ऑनलाइन एड्रेस अपडेट को आधार में करने के लिए शुरू किया गया है। तो हेडिंग को पहले नोट कर लें, फिर जानते हैं हम इसके बारे में। बेटा कल वाली क्लास राहुल हमारी यूट्यूब पे अवेलेबल है और वो आपको वहां पर अवेलेबल मिल जाएगी, तो वहां से भी आप कंटिन्यू कर सकते हैं। और ऐप पे कल टेक्निकल ग्लिच की वजह से क्लास नहीं हो पाई थी, लेकिन आज बिल्कुल ऐप पर क्लास बिल्कुल परफेक्टली फाइन चल रही है। तो आज हमारा ऐप और यूट्यूब दोनों जगह क्लासेस ओके चल रही है और कल वाली क्लास हमारी टीम ऐप पर अपलोड कर देगी, ठीक है। चलिए, तो अगर हम बात करें तो unique identification development authority of India जो कि हमारी आधार कार्ड को बनाती है, यहां पे आएगा नहीं आई थिंक, नीचे लिख देते हैं इसको। तो unique identification development authority of India के द्वारा यहां पर हमारा एक नया तरीका और एक नई पद्धति को लाया गया है, जिससे कि हम हेड ऑफ द फैमिली के कॉन्सेप्ट को लेकर के आ रहे हैं। तो क्या है ये कॉन्सेप्ट, आइए इसको थोड़ा पहले समझते हैं, फिर जानते हैं ये कैसे काम करेगा। पहले समस्या जानते हैं कि समस्या क्या है और इसका निवारण क्या है। अगर हम बात करें दोस्तों तो यहां पर हमारे देश में उन सभी बच्चों का आप देखिए जो लोग अपने शहर से दूसरे शहर पढ़ने जाते हैं। मान लीजिए आप छोटे गांव में रहते हैं, आप दिल्ली बंबई नौकरी करने या पढ़ाई करने जाते हैं, तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम हमारे साथ क्या आती है अपने लोकल एड्रेस प्रूफ को लेकर के। मान लीजिए हम दिल्ली गए तो हमको अगर मोबाइल का सिम लेना है तो हमें लोकल एड्रेस प्रूफ देना है, या कोई फॉर्म भी भरना है तो हमारे पास एक एड्रेस होना चाहिए।
तो ये प्रॉब्लम हमारे लिए क्या दिक्कत करती है, क्योंकि हम किराए के मकान पे रहते हैं, या फिर कई बार हम अपने किसी परिजनों के यहाँ, चाचा के यहाँ, मामा के यहाँ, फूफा के यहाँ, ताऊ के यहाँ पढ़ने चले जाते हैं हमारा एग्जाम के लिए, तो वहां पर भी हमारे पास एड्रेस की इशू होता है। या फिर आप किसी शहर में जाते हैं, किराए का मकान लेते हैं, तब भी आपको एक एड्रेस की दिक्कत होती है। तो यहां पर UIDAI के द्वारा इस कॉन्सेप्ट को यहां पर लाया गया है, जहां पर अब कोई भी व्यक्ति जो भारत के कहीं पर भी रह रहा है तो वो अपने मकान मालिक या जो भी उसका परिजन है, जो हमारा 18 साल से अगर ऊपर है, तो वो उसके हेड ऑफ द फैमिली के रूप में अपने आप को प्रस्तुत कर सकता है। मतलब अगर हम बात करें तो मान लीजिए अगर आप लखनऊ या दिल्ली में पढ़ने जाते हैं और आपने कोई किराए का मकान लिया, तो अगर आप हेड ऑफ द फैमिली हैं तो आप क्या करोगे, अपने किराएदार को क्या करोगे, अपने एड्रेस का अनुमति दोगे कि आप हमारे एड्रेस को अपने एड्रेस के रूप में प्रस्तुत कर सकते हैं। क्योंकि अभी तक आप देखिए, अगर आपको अपने आधार पर जो एड्रेस चाहिए उसके लिए आपके पास लोकल एड्रेस प्रूफ होना चाहिए, यानी कि आपका बैंक के पासबुक में वो एड्रेस होना चाहिए, बिजली के बिल में होना चाहिए, या कहीं ना कहीं वो एड्रेस का प्रमाण होना चाहिए। लेकिन हेड ऑफ द फैमिली में क्या है, अब आप क्या कर सकते हो, आधार की वेबसाइट पे जाकर के आपको जिस भी एड्रेस पर अपना एड्रेस प्रूफ बनाना है, वहां पर वहां का जो मकान मालिक है या आपका वो रिश्तेदार है उसके सहमति का यानी कि एक कंसेंट का लेटर आपको अपलोड करना पड़ेगा, जिसके बाद हमारी आधार की जो वेबसाइट है या जो हमारा विभाग है वो उस व्यक्ति के मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी या एक ऑथेंटिकेशन का क्या भेजेगा, रिक्वेस्ट भेजेगा। और अगर वो व्यक्ति आपके ऑथेंटिकेशन को अप्रूव कर देता है विद इन थर्टी डेज यानी कि तीस दिनों के अंतर्गत, तो आपका वो एड्रेस प्रूफ आपके आधार में अपडेट हो जाएगा। तो यानी कि हेड ऑफ द फैमिली आपका कोई रिश्तेदार, कोई परिजन या आपका मकान मालिक भी बन सकता है और आपके एड्रेस पर अब वो एड्रेस आपका क्या है, परमानेंट एड्रेस के रूप में निकल करके आ जाएगा। तो समझ में आया सभी को, समझ में आया कि 30 दिनों की यहां पर अवधि दी गई है, जिसको भी अपना एड्रेस अपडेट कराना होता है तो वो 30 दिनों की वैलिडिटी के साथ अपने हेड ऑफ द फैमिली के पास रिक्वेस्ट को अपलोड कर देगा और यूआईडी वाले उनके हेड ऑफ द फैमिली को जिसको भी उन्होंने चयनित किया है उनके पास एक ऑथेंटिकेशन का मैसेज भेजेंगे। वो अगर अप्रूव कर देगा तो ओके, नहीं अप्रूव करेगा तो रिजेक्ट हो जाएगा एप्लीकेशन। तो समझ में आया, इससे हमारी जो लोकल एड्रेस की समस्या थी, जो हमारे पास अपना स्थानीय पते की समस्या थी, उसका यहां पर क्या हो रहा है, निदान हो रहा है। क्लियर? तो यहां पर यह एक नई पद्धति को हमारा यूआईडीएआई के द्वारा शुरू किया गया है और जो लोग भी इस सेवा का लाभ लेना चाहेंगे उनको वन टाइम, उनको एक बार पचास रुपए की फीस जमा करनी होगी और उसके बाद इस फीस के साथ वो अपने आधार पर वहां का लोकल एड्रेस को क्या कर पाएंगे, अपडेट करा पाएंगे। क्लियर? नोट कर लीजिए।
समझ में आया? क्लियर? नोट कर लीजिए। कोई कंफ्यूजन? क्या चीज सर एड्रेस बार बार चेंज कर सकते हैं? हाँ, एड्रेस को आप बार बार चेंज कर सकते हैं, लेकिन जितनी बार चेंज करिए पचास रुपए की फी आपको देनी पड़ेगी। ठीक है, नोट कर लीजिए। समझ में आया सभी को? चलिए, तो ये हमारी आज की क्या थी, पहली न्यूज थी। बढ़ते हैं अब अगली न्यूज की तरफ। अगली न्यूज हमारे लिए काफी गर्व की बात है कि हमारे देश की बेटी जो है सियाचिन बॉर्डर पर जाकर के भारत की रक्षा करने के लिए अब क्या है, तैयार है। तो आप इमेज में देख सकते हैं, यहाँ पे सेंटर में है शिवा चौहान जी, जो कि भारत की पहली महिला हो गई हैं या पहली महिला अधिकारी हो गई हैं जिनको सियाचिन पर हमारा डिप्यूट किया गया है। तो नोट कर लीजिए बेटा, एड्रेस चेंज होगा। आपके आधार कार्ड पे कितने एड्रेस आते हैं अनीस भाई? आधार कार्ड हमारा क्या है, स्विगी का पता थोड़ी ना है जहां पर 10-12 पते लिखे होते हैं, एक ही पता होता है। तो जो आपका कम्युनिकेशन एड्रेस होता है वही तो मेंशन होता है। तो अगर आप उसको अपना लोकल कम्युनिकेशन एड्रेस बनाना चाहते हैं तो वो बदल जाएगा, तो उसके नीचे 4-5 पते नहीं आएंगे, एक ही पता आएगा। ठीक है। हाँ, तो जो मकान मालिक है वो आपको कंसेंट लेटर देगा ना कि हम प्रमाणित करते हैं ये व्यक्ति हमारे संरक्षण में हमारे यहाँ रह रहा है और हम इसको अपने पते पे रहने की अनुमति दे रहे हैं और इस पते का इस्तेमाल करने की अनुमति दे रहे हैं। कंसेंट का मतलब क्या होता है? आपकी स्वीकृति है ना, स्वीकृति। चलिए क्लियर। अब अगर हम बात करें शिवा चौहान जी की, तो शिवा चौहान जी भारतीय हमारी जो महिला की टुकड़ी है उसमें हमारी क्या है, एक ऑफिसर हैं। और वुमेन आर्मी ऑफिसर की अगर हम बात करें तो वर्ल्ड का जो हाईएस्ट बैटल ग्राउंड है अभी तक वहां पर कोई भी महिला को डिप्यूट नहीं किया गया था। अगर हम इनके मूल राज्य की बात करें तो ये राजस्थान से आती हैं। तो राजस्थान की मूल निवासी जो है शिवा चौहान जी, इनको यहां पर हमारा डिप्यूट किया गया है। तो बस आपको क्या करना है, इसमें इतना ही याद रखना है, इससे ज्यादा आवश्यकता नहीं है इस न्यूज में याद रखने की। लेकिन मेंस के पर्सपेक्टिव से सियाचिन के बारे में थोड़ी जानकारी को हम लोग यहाँ पे एकत्रित करते हैं, है ना। तो अगर हम बात करें तो सियाचिन भारत के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है? सियाचिन की अगर हम बात करें तो भारत के लिए हमारा क्यों इंपॉर्टेंट है, बताइए।
सियाचिन की इंपॉर्टेंस भारत के लिए क्यों है? क्योंकि अगर हम भारत के नक्शे को देखें तो भारत के कश्मीर में अगर आप देखोगे तो एक तरफ पाकिस्तान के द्वारा हमारे कश्मीर पे कब्जा किया गया है और एक तरफ चीन ने। तो सियाचिन की जो लोकेशन है वो इतनी ज्यादा स्ट्रेटेजिक है कि वो हमारा एक प्रकार का हमारा पाकिस्तान और चीन को मिलने से रोकने का काम करता है, पाकिस्तान को और चीन से मिलने से रोकने का काम करता है। क्योंकि अगर आपने इसके बारे में देखा होगा तो सियाचिन में 1984 में पाकिस्तान के द्वारा क्या किया गया था, वहां पर हमारा कब्जा करने का प्रयास किया गया था। अगर हम इस इतिहास की तरफ जाएं उन्नीस सौ चौरासी में, तो ये इलाका हमारा क्या है, इतना ज्यादा क्या है, इतना ज्यादा दुर्गम है कि वहां पर हमारा टेम्परेचर माइनस पचास तक चला जाता है। और उन्नीस सौ चौरासी से पहले वहां पर दोनों देशों की सेनाएं क्या थी, वहां पर कभी भी डिप्यूट नहीं हुई थी, क्योंकि यह माना जाता था कि इतने दुर्गम इलाके पर कोई भी सेना को रखने से फायदा क्या है, क्योंकि यहां से कोई भी एक दूसरे पे अटैक नहीं करेगा, क्योंकि यह मानवता के खिलाफ है। लेकिन पाकिस्तान ने क्या करा, उन्नीस सौ चौरासी में सियाचिन ग्लेशियर को कब्जा करने का प्रयास किया। क्यों? क्योंकि सियाचिन ग्लेशियर से जो हमारी लद्दाख है उसकी जो राजधानी है लेह, वो काफी ज्यादा नजदीक है और वहां पर एक हमारा इलाका है जिसका नाम है साल्टोरो रिज। तो पाकिस्तान ने साल्टोरो रिज पर हमारा कब्जा किया जब जाकर के उन्नीस सौ चौरासी में ऑपरेशन मेघदूत को लॉन्च किया था भारतीय सेना के द्वारा। कौन सा ऑपरेशन था? ऑपरेशन मेघदूत। ऑपरेशन मेघदूत के चलते क्या है, भारत ने सियाचिन को वापस लिया और तब से लेकर के अब तक दोनों देशों की सेनाएं हमारे सियाचिन ग्लेशियर पर बैठी हुई हैं आमने सामने। और क्योंकि इसकी स्ट्रेटेजिक लोकेशन इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर सियाचिन को पाकिस्तान ने कब्जा कर लिया तो पाकिस्तान और चीन मिल जाएंगे और वहां पर जो गिलगित और बाल्टिस्तान का इलाका है वो पाकिस्तान के लिए क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो उससे हमारा कश्मीर पर उसको कब्जा करने में आसानी होगी। और भारत इसलिए नहीं छोड़ता क्योंकि इन दोनों को मिलाने से हमारा क्या है, इन दोनों की शक्तियां टूटी रहेंगी और वैसे भी वो अखंड भारत का हिस्सा भी है। ठीक है, तो इसीलिए हमारे देश की सेनाएं हमारा सर्दी बरसात मौसम किसी भी मौसम में हमेशा क्या है, तत्पर रहती हैं देश की रक्षा करने के लिए। और अब इस सियाचिन के ऊपर भारत की पहली महिला ऑफिसर शिवा चौहान जी को डिप्यूट किया गया है। क्लियर? तो उन्नीस सौ चौरासी से ही हमारे ऑफिसर्स को हमारा सियाचिन बॉर्डर पर डिप्यूट किए जाने की हमारी जो प्रथा है वो शुरू हुई थी, क्योंकि इससे पहले कभी भी क्या है वहां पर युद्ध नहीं हुआ था। और इसीलिए इसको दुनिया का हाईएस्ट हमारा बैटल ग्राउंड माना जाता है कि इतने ऊंचे पे या इतने ऊंचाई पर कभी भी किसी भी देश की सेना ने एक दूसरे को अटैक नहीं किया था। क्लियर? तो नोट कर लीजिए इसके बारे में, यह न्यूज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछी भी जा सकती है। क्लियर? नोट कर लीजिएगा।
समझ में आया सभी को? चलिए बढ़ते हैं अगली न्यूज की तरफ। अगली न्यूज आती है इथोपिया से, जो कि एक क्या है, अफ्रीकी देश है। इनके द्वारा एक एटलस को जारी किया गया है ताकि ये मैप आउट कर सकें अपने देश के अंदर उन सभी प्रकार की के बीमारियों को जो कि टेसीस फ्लाई के द्वारा की जा रही हैं, और उनके देश में अलग-अलग प्रांतों में जो जीव जंतु हैं या जो हमारे पशु हैं वो हमारे बीमार पड़ रहे हैं। तो हेडिंग को पहले नोट कर लें, फिर इसके बारे में विस्तृत तौर पर यहां पर जानने का प्रयास करेंगे। अगर हम इथोपिया की बात करें तो इथोपिया के लिए एक बहुत ही बड़ा चिंताजनक और समस्या का विषय है, क्योंकि अगर हम पूरे अफ्रीका को देखें तो पूरे अफ्रीका के सभी देशों में इथोपिया के अंदर क्या है, सबसे अधिक पशुधन है। यानी कि वहां पर जो हमारे कैटल्स की आबादी है वो अफ्रीका के सभी देशों में सबसे अधिक है। और वहां पर अगर इतनी बड़ी मात्रा में कोई बीमारी पशुओं में लगती है तो जाहिर सी बात है इतनी बड़ी पशुओं की आबादी को बचाने के लिए हमको संघर्ष भी बहुत बड़ा करना पड़ेगा। क्योंकि आप देखो जैसे कोविड पेंडेमिक आया था तो उससे मानवता पर पूरा खतरा आ गया था, है कि नहीं? हमारे मानवता पे खतरा आ गया था कि अगर कोविड पेंडेमिक फैल गया तो हम मनुष्यों की हो सकता है यहां पर हमारी आबादी कम हो जाए। तो इसी तरह क्या है, इसी तरह हमारा क्या है, इथोपिया के अंदर जो पशुधन है उनके ऊपर भी ये खतरा मंडरा रहा है कि अगर हमने इस बीमारी का समय रहते इलाज नहीं किया तो इससे क्या होगा, इथोपिया जो कि सबसे अधिक आबादी वाला देश है पशुधन का, वो हमारा क्या हो जाएगा, वो हमारा यहां पर बर्बाद हो जाएगा। अगर हम यहां पर इनकी आबादी पर नजर डालें दोस्तों तो यहां पर अगर हम देखें तो लगभग 70.3 मिलियन के करीब कैटल्स हैं, 70.3 मिलियन के करीब यहां पर कैटल्स हैं। ये अफ्रीका में सबसे अधिक है। ठीक है, पशुओं की बात करें तो 70.3 के करीब हमारे यहां पर कैटल्स हैं। इसके अलावा यहां पर अगर हम देखें तो 4.9 मिलियन के करीब क्या हैं, भेड़े हैं, यानी कि शीप हैं। 4.9 मिलियन के करीब क्या है, भेड़े हैं। इसके अलावा बकरियों की बात करें तो बकरियां भी कितनी हैं, 52.5 मिलियंस के करीब, यानी कि गोट्स की संख्या भी 52.5 मिलियन के करीब है। और अंत में अगर हम बात करें तो 7.3 मिलियन के करीब क्या है, कैमल्स, यानी कि ऊंट है। तो आप देख सकते हैं कितने लाखों में यहां पर पशु हैं, जो कि अगर आप देखोगे तो गाय, भैंस, भेड़, बकरी और ऊंट को हम यहां पर देख पा रहे हैं।
अगर हम देखें तो इतनी बड़ी आबादी में अगर बीमारी फैलेगी तो हमको पता लगाना भी मुश्किल है। जैसे अगर आप भारत में देखें तो भारत में अगर कोई भी बीमारी फैलेगी तो सबसे पहले हमें यह पता पता लगाना जरूरी है कि भारत के किस राज्य में, उस राज्य के किस जिले में, उस जिले के किस गांव में यह बीमारी फैली है, ताकि उस गांव को हम आइसोलेट करें, वहां के जानवरों को क्या करें, अलग करें बाकी जानवरों से। यस और नो? अगर क्लास नहीं चल रही तो आप लोग यूट्यूब पे स्विच कर लीजिए, यूट्यूब पे क्लास हमारी परफेक्टली फाइन चल रही है आई थिंक, ठीक है। हाँ, तो मैं अभी यहां जो कह रहा था कि हमारी जो पशु हैं उनको हमें क्या करना पड़ेगा, सेग्रीगेट करना पड़ेगा। तो इसीलिए इस एटलस को मैप पे बनाया जा रहा है ताकि इथोपिया के अंदर जो अलग-अलग प्रांतों में, अलग-अलग शहरों में, गांवों में जो हमारी ये बीमारियां टेंसी मक्खियों के द्वारा फैलाई जा रही हैं, इसको हम लोग चिन्हित करें और वहां के पशुओं के लिए हम बेहतर तरीके से इलाज को ला पाए। तो समझ में आया इस एटलस को लाने के पीछे का उद्देश्य क्या है और एटलस को क्यों लाया जा रहा है। तो अगर हम इसकी बात करें तो ये एटलस जो है वहां का जो राष्ट्रीय संस्थान है, नेशनल इंस्टीट्यूट है, उसके द्वारा हमारा जारी किया गया है। तो बस आपको याद रखना है किस देश के द्वारा इस एटलस को लाया गया है, क्योंकि इसके पीछे का जो हमारा लॉजिक था कि पशु आबादी सबसे अधिक है अफ्रीका में, यह सवाल हमारा परीक्षा में पूछा जा सकता है। क्लियर? तो इथोपिया पहला ऐसा देश बन गया है जो कि पशुधन के लिए हमारा एटलस को लेकर के आ रहा है, क्योंकि वहां के लाइव स्टॉक में एक बीमारी, अजीब सी बीमारी हमारी टेंसी मक्खियों के कारण देखने को मिल पा रही है। क्लियर? नोट कर लीजिए, ठीक है। चलिए, फ्लाई का नाम बेटा यहां लिखा है टेंसी मक्खी, टेसनी, टेंसी मक्खी है ना। चलिए, क्लियर दिनेश भाई? चलिए अब बढ़ते हैं अगली न्यूज पर जो कि निकल करके आती है भारत की पहली ग्रीन हाइड्रोजन ब्लेंडिंग। ब्लेंडिंग का मतलब मिलावट करने वाला ऑपरेशन, जो कि हम पाइप्ड नेचुरल गैस, जिसको हम पीएनजी के रूप में भी जानते हैं। तो भारत की हमारी, अगर हम बात करें तो भारत की हमारी पहली ऐसी मक्खी जो क्या, सॉरी मक्खी मैं बोल रहा हूं, है ना, मक्खी याद आ रही है। तो भारत का पहला ऐसा प्रोजेक्ट जहां पर हम लोग हाइड्रोजन की, ग्रीन हाइड्रोजन की ब्लेंडिंग करने जा रहे हैं, किसके साथ? हमारे पाइप्ड नेचुरल गैस के साथ। तो इस प्रोजेक्ट के बारे में पढ़ेंगे थोड़ा बाद में, पहले तो ब्लेंडिंग के कॉन्सेप्ट को समझते हैं कि ब्लेंडिंग यानी कि मिलावट की क्यों जाती है।
अगर आपने देखा होगा जब आप पेट्रोल पंप पे जाते हैं तो कहीं जगह वहां पे लिखा होता है ब्लेंडेड पेट्रोल, देखा होगा इथेनॉल ब्लेंडेड पेट्रोल। तो हमारा जो पेट्रोल वगैरह है उसके अंदर सरकार के द्वारा यहां पर ब्लेंडिंग करवाई जाती है ताकि हमारी जो कार्बन की उत्सर्जनता है उसको हम कम कर सकें और हमारी गाड़ी की जो शेल लाइफ है उसको भी इंप्रूव कर सकें। क्योंकि ब्लेंडिंग की वजह से क्या है, हमारा जो का हमारा जो एमिशन है, जहरीली गैसें हैं जो हमारी गाड़ियों से रिलीज होती हैं वो क्या है, कम जहरीली होती हैं या कम नुकसानदायक होती है हमारे पर्यावरण के लिए। अगर हम देखें तो यहां पर हमारा जो पाइप्ड नेचुरल गैस है उसके अंदर हम लोग क्या कर रहे हैं, हाइड्रोजन की ब्लेंडिंग कर रहे हैं। तो पाइप्ड नेचुरल गैस के अंदर हम लोग किसकी कर रहे हैं, H2 की, हाइड्रोजन की, और वो भी कौन सा हाइड्रोजन, ग्रीन हाइड्रोजन। तो ग्रीन हाइड्रोजन वो हाइड्रोजन है जिसको हम लोग पानी से यानी कि H2O से इलेक्ट्रोलाइसिस की मदद से बनाएंगे। तो इलेक्ट्रोलाइसिस का जो फिनोमिना है जिसके अंदर आपने देखा होगा हम लोग अपने स्कूलों में भी एक्सपेरिमेंट करते थे, जिसके अंदर एक पानी के अंदर एक कैथोड और एनोड लगाते थे और उसके अंदर से करंट पास कराते थे, तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के एटम अलग हो जाते थे, है ना। तो अगर हम बात करें तो यहां पर अगर हम देखें तो H2O को हम इलेक्ट्रोलाइसिस की मदद से यहां पर क्या कर रहे हैं, प्रिपेयर कर रहे हैं, जिसको हम लोग पाइप नेचुरल गैस में कितना करेंगे, 5% तक ब्लेंड करेंगे, यानी कि 95% क्वांटिटी हमारी पाइप्ड नेचुरल गैस की होगी और बाकी 5% किसकी होगी, हमारी ग्रीन हाइड्रोजन की। क्लियर? क्या चीज सर, करंट अफेयर की न्यूज कॉपी पेस्ट है जो ऐप पर अवेलेबल है। तो कॉपी पेस्ट जो हम पढ़ाते हैं वही तो वहां पे डिटेल में रहती है ना। कॉपी पेस्ट क्या है, जो हम बोलते हैं वही लिखा रहता है, हैं? बताइए। हमारी समस्याएं खत्म ही नहीं होती है क्लास में, है कि नहीं भैया? जो न्यूज यहाँ पे है उसको डिटेल में आपको दिया जाता है, क्योंकि आप लोगों को क्या है, लिखने की कमी ना हो, लिखने की दिक्कत ना हो, बस आके यहाँ समझे और वहां पे जो चीजें हैं उसको आप याद कर लें, ठीक है। तो आपकी सहूलियत के लिए बताइए, बंद करवा दें उसको कल से, है ना? नहीं भाई, विजन भाई का कहना है टॉपिक सेम रहते हैं, कंटेंट आपको इसलिए दिया जाता है यहां बैठ करके क्या है, हमारी सत्यनारायण की कथा आप सुने और जब जैसे अब कथा खत्म होती है तो निकलते वक्त प्रसाद का लड्डू दिया जाता है, वैसे ही ऐप पे हमारी क्या है, हमारे यहाँ पीडीएफ दी जाती है इंग्लिश हिंदी में, ताकि आपको क्या है घर जाने के बाद इसका सेवन कर सकें, ठीक है। तो वो सत्यनारायण कथा के बाद का प्रसाद है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे। तो अगर हम बात करें दोस्तों तो यहां पर हमने क्या बात करी कि 5% की पीएनजी की ब्लेंडिंग की जा रही है हमारी किसकी, ग्रीन हाइड्रोजन की। और हमारे देश की सरकार के द्वारा यहां पर यह प्रस्ताव भी किया गया है कि अब हम लोग जो 5% अभी 2023 में कर रहे हैं इसको धीरे-धीरे चरणबद्ध तरीके से करते हुए हम 20% पर लेकर के आएंगे।
तो समझ में आया? तो 20 परसेंट तक हमें क्या करना है, हमें यहां पर क्या करना है, इस 5 परसेंट को भविष्य में लेकर के आना है, जो कि हमारे देश में सरकार के द्वारा क्या है, हमारा यहां पर क्या है, प्रयास किया गया है। तो ये कॉन्सेप्ट है हमारा पीएनजी और ग्रीन हाइड्रोजन का। समझ में आया सभी को? ठीक है, तो ये हमारा क्या है, टेक्निकल इसके पीछे का है। अब न्यूज क्या है, तो भारत की जो एनटीपीसी है यानी कि नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन, उन्होंने भारत का पहला ऐसा ऑपरेशनल प्लांट की स्थापना की है कावस सूरत गुजरात में। कहां पर? कावस गांव में, जो कि कहां पड़ता है, सूरत गुजरात में। तो कावस सूरत के अंदर भारत का पहला ऐसा प्लांट लगाया गया है जहां पर हम लोग पीएनजी के अंदर क्या करेंगे, ग्रीन हाइड्रोजन की ब्लेंडिंग करेंगे, ताकि हम कार्बन की उत्सर्जनता को कम कर सके हमारे व्हीकल्स में। समझ में आया सभी को? क्लियर? चलिए, क्लियर हुआ सभी को? पीडीएफ सही नहीं आ रही है, चेंज करवा दें? चलिए चेंज करवा देंगे, फिलहाल अभी यहां पे पढ़ लीजिए, फिर इसके बाद चेंज वेंज करा देंगे हम, ठीक है? क्लियर? तो अब इस न्यूज में क्या है, कुछ नहीं था। इस न्यूज के पीछे का जो कॉन्सेप्ट था, जो लॉजिक था, वो हमने समझ लिया कि ब्लेंडिंग क्यों करनी है, लेकिन कहां कराई जा रही है, किस कंपनी के द्वारा कराई जा रही है, ये आपको क्या करना है, याद रखना है। तो बस आपको क्या याद रखना है कि एनटीपीसी वो कंपनी है जो भारत में पहली ऐसी पाइप्ड नेचुरल गैस यानी कि पाइप के माध्यम से जो प्राकृतिक गैस है उसके अंदर हमारा ग्रीन यानी कि हरित हाइड्रोजन का मिलावट करेगी, और कितना प्रतिशत कर रही है, पांच प्रतिशत कर रही है। क्लियर? बस इतना ही आपको याद रखना है यहां पर, ठीक है। तो ये हमारी आज की क्या थी, पांचवी न्यूज थी। क्लियर है सभी को? चलिए बढ़ते हैं अगली न्यूज पर। अगली न्यूज आती है हमारी एक और संगठन जो कि हमारा एशियन पैसिफिक पोस्टल यूनियन के नाम से जाना जाता है, जिसका नया अध्यक्ष के रूप में भारत ने हाल ही में अपनी कुर्सी को या अपने स्थान को यहां पर ग्रहण किया है। तो पहले तो हेडिंग को नोट कर लीजिए। पहले जानेंगे अप्पू भाई के बारे में। अप्पू भाई कौन है? एशिया पैसिफिक पोस्टल यूनियन है ना, अप्पू नाम ही तो है इनका। हाँ वो चौथी थी, गलती से मैं पांचवी बोल गया था। ये क्या है अप्पू भाई, है ना, एशिया पैसिफिक पोस्टल यूनियन क्या है ये अप्पू भाई, कब इनकी स्थापना हुई, मुख्यालय कहां है, पहले ये सब जानते हैं, फिर इसकी अध्यक्षता पे हम लोग चर्चा करेंगे।
अगर हम पोस्टल की बात करें तो पोस्टल का मतलब क्या है? हमारे डाक वगैरह, है ना, हमारे डाक वगैरह। तो 1961 की अगर हम बात करें तो 1961 में हमारे मनीला के अंदर, 1961 में मनीला किस देश में आता है? मनीला किस देश में आता है? किस देश की राजधानी है? फिलीपींस, है ना, फिलीपींस। मनीला फिलीपींस के अंदर दुनिया भर के तमाम देशों ने, और अगर हम एग्जैक्ट की बात करें तो 18 देशों ने एक बैठक की जिसमें हम एशिया पैसिफिक इलाके में हम पोस्टल सेवाओं को और बेहतर करने पर काम कर रहे थे। क्यों? क्योंकि अगर आप 1961 में देखें तो हमारे पास संचार के लिए डाक सेवा ही थी, हमारे पास मोबाइल, लैंडलाइन, ईमेल वगैरह तो बहुत बाद में आया है। तो हमारे पास कम्युनिकेशन या संचार का इकलौता मार्ग क्या था? डाक। तो एशिया पैसिफिक रीजन में 1961 में जब 18 देशों ने यहां पर बैठक की तो इनके द्वारा यहां पर Asian ocean, Asian oceanic postal convention के नाम से इसको जाना जाने लगा। किस नाम से? एशियन ओशियनिक पोस्टल कन्वेंशन, यानी कि एशियाई और समुद्री हमारी जो डाक सेवा है उसका ये सम्मेलन है, कन्वेंशन। ठीक है, तो 1961 में इसका नाम जो था मनीला में जब सम्मेलन पड़ा तो एशिया ओशियनिक पोस्टल सम्मेलन के रूप में हम जानने लगे। और यहां पर इन्होंने फैसला किया कि हम लोग हर साल इस बैठक को आयोजित करेंगे जिससे कि एशिया और हमारे ओशियनिक इलाके में हम क्या करेंगे, डाक सेवा को और बेहतर तरीके से संचालित करेंगे ताकि हमारा कम्युनिकेशन और बेहतर बन पाए। और इसी के साथ हमारा एक अप्रैल, एक अप्रैल उन्नीस सौ बासठ को क्या हुआ, इस संगठन की स्थापना हुई जिसको हम लोग किस नाम से जानते हैं, एशियन ओशियनिक पोस्टल कन्वेंशन। लेकिन जैसे जैसे हमारा समय बढ़ता गया, न, हमारे देश जुड़ते गए, तो 40 साल के बाद हमारा लगभग 40 साल के बाद 2002 में हमारा क्या है, इसका मुख्यालय मनीला फिलीपींस से शिफ्ट कर दिया गया। कहां पर? बैंकॉक थाईलैंड में। बैंकॉक थाईलैंड में। तो अब अगर हम बात करें और अब एग्जाम में पूछा जाएगा कि अप्पू भाई का मुख्यालय कहां पर है, तो अप्पू भाई का मुख्यालय अब कहां पहुंच गया है, 2002 में बैंकॉक थाईलैंड में। और यहीं पर ही इसका नामकरण क्या हो गया, अप्पू, यानी कि एशिया पैसिफिक हमारा पोस्टल, पोस्टल यूनियन। समझ में आया कब इसकी स्थापना हुई, मुख्यालय कहां पर है और हमारा कब इसका नामकरण बदला और कब इसके मुख्यालय का हमारा लोकेशन बदला। ठीक है, इतना नोट कर लीजिए।
अब बात करते हैं आज की न्यूज की। अब अगर हम बात करें तो इस साल यानी कि वर्ष 2022 में हमारी इसकी जो बैठक हुई थी वो कहां हुई थी? बैंकॉक में। और यहीं पर हमारा यह फैसला लिया गया कि इसकी जो हमारी चेयरमैनशिप है वो किसके पास जाएगी? भारत के पास जाएगी। तो यहां पर हमारा फैसला लिया गया और यहां पर भारत को इसकी अध्यक्षता हमारे वर्ष 2023 के लिए एक साल के लिए सौंप दी गई है। क्लियर? तो इस साल हमारी बैठक बैंकॉक में और 2023 में हमारे देश भारत में होने वाली है। क्लियर? नोट कर लीजिए। इसके अलावा अगर हम बात करें दोस्तों तो यहां पर भारत के लिए एक और इंपॉर्टेंट यहां पर डिसीजन हुआ, क्योंकि अगस्त और सितंबर में जो बैंकॉक में बैठक हुई थी वहां पर हमारे देश के जो सेक्रेटरी जनरल हैं पोस्टल डिपार्टमेंट के विनय प्रकाश जी, उनको यहां का सेक्रेटरी भी चुना गया है। यानी कि अगले चार सालों के लिए विनय प्रकाश जी, है ना, विनया विनय प्रकाश जी, डॉक्टर विनय विनय प्रकाश जी को मतदान करके चार वर्षों के लिए यहां का सेक्रेटरी भी चुना गया है। तो अगर हम इसके सेक्रेटरी पद की बात करें तो इसके लिए हर साल चुनाव होता है, यानी कि रोटेशन नहीं होता है। ठीक है, हमारा यहां पर क्या होता है? मतदान होता है। तो जब अगस्त सितंबर में बैंकॉक में बैठक हुई थी तो वहां पर मतदान हुआ था कि आने वाले चार सालों के लिए सेक्रेटरी जनरल कौन होंगे। तो डॉक्टर विनय प्रकाश जी को यहां पर सेक्रेटरी जनरल के लिए हमारा चुना गया है। क्लियर? नोट कर लीजिएगा। समझ में आया सभी को? तो इतना आपको याद रखना है इस न्यूज में। क्लियर? नोट कर लीजिए। हाँ, इस साल भारत के अंदर बहुत सारी क्या है हमारे वैश्विक सम्मेलनों की बैठक भी है, है ना। तो इस साल हमारे Current Affairs की न्यूज भी बढ़ेगी, है ना, कॉपियां भी भरेंगी, नए नए डिक्लेरेशंस होंगे और सब हमारे लिए इंपॉर्टेंट होगा। क्लियर? चलिए बढ़ते हैं अगली न्यूज की तरफ। अगली न्यूज आती है यूनाइटेड नेशंस की सुरक्षा परिषद ने हमारे नए सदस्यों को, जो कि जिसमें खास तौर पे दो सदस्य पहली बार यूनाइटेड नेशंस की सुरक्षा परिषद के सदस्य के रूप में हमारे स्वागत किए गए हैं। तो नोट कर लीजिए हेडिंग को, फिर जानते हैं। और हमारे लिए बहुत ज्यादा क्या है इंपॉर्टेंट है ये न्यूज, क्योंकि भारत से भी यहां पर कहीं ना कहीं जुड़ा है, है ना। भारत भी हमारा क्या है यहां पर हमारा जुड़ा हुआ है। नहीं बेटा, अध्यक्ष विनय जी नहीं करेंगे, नहीं नहीं, अध्यक्षता जो है विनय जी के पास नहीं, भारत अध्यक्ष है। तो हमारा मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन यानी कि संचार मंत्रालय के द्वारा इसके अध्यक्ष को चुना जाएगा। हो सकता है केंद्रीय हमारे हमारे जो जो प्रसार मंत्री हैं वो हों या देश के प्रधानमंत्री अध्यक्षता कर सकते हैं। जो डॉक्टर विनय जी हैं, डॉक्टर विनय जी हैं, ये क्या करेंगे, चार साल के लिए इसके कार्यालय का कार्यभार संभालेंगे। वहां की जो वर्किंग होती है और जो पूरा इसका संगठन है, हेडक्वार्टर्स है, इसको मैनेज करने का काम करेंगे। वो बैठक में नहीं बैठेंगे। वरना एक बात बताओ, चार साल तक अगर वही बैठेंगे तो भारत की अध्यक्षता चार साल की होनी चाहिए थी ना, एक साल की क्यों होगी? कॉमन सेंस आप लगाइए, अगर चार साल तक वो चुने जाएंगे या चार साल तक वो रहेंगे तो अध्यक्षता हमारे पास एक साल क्यों रहेगी? तो वो हमारा कार्यकारिणी अध्यक्ष हैं जो कि कार्य वगैरह संभालेंगे। ठीक है, चलिए आइए इस न्यूज को थोड़ा समझते हैं डिटेल में। चलिए थोड़ा बेसिक पहले जानते हैं यूनाइटेड नेशंस के सिक्योरिटी काउंसिल के बारे में, वापस आएंगे बाद में। अगर हम यूनाइटेड नेशंस के सुरक्षा परिषद की बात करें तो इसके अंदर दो प्रकार के सदस्य होते हैं। पहला हमारा हमारा स्थायी और दूसरे हमारे अस्थायी, यानी कि परमानेंट और दूसरा हमारा होता है नॉन परमानेंट। अगर हम परमानेंट मेंबर्स की बात करें तो परमानेंट मेंबर्स की यहां पे जो संख्या है वो है पांच, और वहीं पर नॉन परमानेंट मेंबर्स जो होते हैं उनकी संख्या है दस। वहीं अगर हम कार्यकाल की बात करें तो इनका टेन्योर जो होता है परमानेंट वालों का हमेशा होता है, है ना, मतलब ये क्या रहते हैं, हमेशा के लिए क्या है, सदस्य हैं। जबकि नॉन परमानेंट मेंबर्स जो होते हैं हर दो साल में क्या होते हैं, हमारे चुने जाते हैं, यानी कि मैक्सिमम दो साल तक की अवधि के लिए नॉन परमानेंट मेंबर्स को चुना जाता है। अगर हम इसके परमानेंट मेंबर्स को देखें तो इसके अंदर हमारा यूएसए, यूके, रशिया, फ्रांस और चाइना है। हमारा यूके, रशिया और फ्रांस है। वहीं पर जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि हमारे जो नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं उनको क्या है, हर दो साल के बाद क्या करा जाता है, बदला जाता है। वहीं पर अगर हम वर्तमान में देखें तो वर्तमान में इनके जो नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं, है ना, वहां पे हमारे जो नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं उसमें हमारे कौन कौन हैं, उसमें हमारे नॉन परमानेंट मेंबर्स में है अल्बानिया, Brazil, दिख रहा है ना? इधर मैं लिखने में दिक्कत तो नहीं हो रही है? क्योंकि मैं लिख देता हूं, घाना और यूएई। अब आप कहोगे सर यहां पे पांच क्यों लिखा? देखिए पांच इसलिए लिखा क्योंकि ये जो नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं इसमें से ये जो पांच देश हैं ये वर्तमान में अभी क्या हैं, रुके हुए हैं। और यहां पर जो पांच नॉन परमानेंट मेंबर्स थे दस में से, उनकी यहां पर विदाई हुई है और उनकी जगह पांच नए और लोगों को क्या है, लाया गया है। तो समझ में आया, यूनाइटेड नेशंस की सुरक्षा परिषद के अंदर पांच हमारे परमानेंट और दस नॉन परमानेंट मेंबर्स होते हैं जो कि दो साल के लिए चुने जाते हैं। और परमानेंट मेंबर में देखें तो यूएसए, यूके, रशिया, फ्रांस और चाइना है। और नॉन परमानेंट में बात करें तो अल्बानिया, ब्राजील, गैबॉन, घाना और यूएई हैं, जिनका कार्यकाल दो साल होता है और हर एक साल में यानी कि हर साल पहली तारीख को उसमें से पांच को रिटायर किया जाता है। तो इनके पास अभी क्या है, एक साल का समय और बचा है, अगले साल ये क्या होंगे, पांच क्या करेंगे, रिटायर होंगे। अब हम बात करें वो पांच मेंबर्स जो यहां पर विदा हुए हैं और जिनकी यहां पर हमारा आगमन हुआ है। तो अगर हम यहां पर आउटगोइंग यानी कि जाने वाले सदस्यों की बात करें तो इन्होंने Bharat, Bharat, Ireland, Kenya, Bharat, Ireland, Kenya, Mexico और नॉर्वे को क्या किया है, रिप्लेस किया है। ठीक है, तो ये पांच सदस्य क्या हो रहे हैं, जा रहे हैं, यानी कि क्या है, आउटगोइंग है। इनका क्या हो गया है, कार्यकाल यहां पर दो वर्ष पूरे हो गए हैं। और इनकी जगह अगर हम बात करें तो कौन आ रहा है, Ecuador. They become member again. हाँ, मेंबर तो कभी भी बन सकते हैं, भारत भी तीन चार बार बन चुका है मेंबर, है ना। तो इनकी जगह कौन ले रहा है, Ecuador, Japan, Malta, Switzerland and Mozambique.
तो पांच देश जिन्होंने भारत, आयरलैंड, के, केनिया, मैक्सिको और नॉर्वे को रिप्लेस किया है वो कौन-कौन से हैं? इक्वाडोर, जापान, माल्टा, स्विट्जरलैंड और मोजाम्बिक हैं। तो याद रखिएगा ये पांच सदस्य देश क्या हैं हमारे, क्या हैं, रिप्लेस हुए हैं और इनकी जगह किसने ली है, नोट कर लीजिए इन लोगों ने। क्लियर, नोट कर लीजिए पहले। तो ये हमारे लिए क्या है, काफी इंपॉर्टेंट है। जब क्या है हमारे सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर नए देशों को यहां पर इंक्लूड किया जाता है। अब सवाल उठता है कि इन नए मेंबर्स को यहां पर इंक्लूड क्यों किया जाता है, हम परमानेंट मेंबर्स के अंदर ही नए सदस्यों को क्यों जोड़ ना दें। तो अगर हम देखें तो यूनाइटेड नेशंस की सुरक्षा परिषद के अंदर तमाम देशों के द्वारा कई बार आवाज उठाई गई है कि सुरक्षा परिषद का जो हमारा स्ट्रक्चर है वो काफी ज्यादा खराब है, है ना, काफी ज्यादा खराब है। क्यों? क्योंकि यहां के जो परमानेंट मेंबर्स हैं वो अपनी मोनोपोली चलाते हैं और जो हमारे अन्य सदस्य देश हैं उनको परमानेंट मेंबर बनने से रोकते हैं। जैसे अगर हम भारत के केस में बात करें तो भारत के केस में कई बार ऐसा हुआ है कि सुरक्षा परिषद में हमारे पांच में से चार सदस्यों ने भारत के फेवर में वोट किया, लेकिन चाइना ने कई बार क्या करा, मना कर दिया। और यूनाइटेड नेशंस का सिक्योरिटी काउंसिल का रूल एक ऐसा है जिसकी वजह से भारत कई बार दहलीज पे पहुंचने के बाद वहां से लौट आता है। और वो रूल क्या है? वो रूल ये कहता है कि अगर पांचों में से एक भी देश ने क्या है मना कर दिया या एक भी देश का वोट आपके फेवर में नहीं आया तो हम क्या करेंगे, आपको परमानेंट मेंबर का स्टेटस नहीं देंगे। और चाइना जो भारत के ऊपर ये वीटो या ये अगेंस्ट में वोट देता है, इसके पीछे का कारण वो क्या कहता है कि वो कहता है कि पाकिस्तान और भारत का जब तक मुद्दा नहीं सुलझता तब तक हम यहां पर वोट नहीं करेंगे, या फिर भारत के साथ साथ पाकिस्तान को भी आप क्या है परमानेंट मेंबर बनाने का क्या करो, हमारा समर्थन करो। तो ये दो वजह हैं जिसकी वजह से क्या है चाइना जो है यहां पर क्या है वीटो लगा देता है और भारत परमानेंट मेंबर नहीं बन पाता। अब सवाल आता है कि नॉन परमानेंट मेंबर्स को चुना क्यों जाता है? तो यूनाइटेड नेशंस की सुरक्षा परिषद का यह मानना है कि हम हर साल पांच नए मेंबर्स को इंक्लूड इसलिए करते हैं ताकि क्या करें, ताकि हम जो फ्रेश आइडिया है, फ्रेश नॉलेज है, उसको सुरक्षा परिषद के अंदर लेकर के आए, है ना, उसको हम यहां पर क्या करें, सुरक्षा परिषद के अंतर्गत लेकर के आए। और इसीलिए हम नए-नए लोगों को या नए-नए देशों को यहां पर शामिल करते हैं जिससे कि हमारी डाइवर्सिटी यानी कि विविधता यहां पर बढ़ सके। क्लियर? तो इस न्यूज को याद रखिएगा, कौन से पांच देश हमारे क्या हैं, हमारे यहां पर नए जुड़े हैं और हमारे यहां पर शामिल किए गए हैं।
क्लियर है सभी को? नोट कर लीजिए इसके बारे में, फिर आगे बढ़ते हैं। चलिए बढ़ा जाए आगे अगली न्यूज पर। अगली न्यूज आती है मणिपुर का गान नगई फेस्टिवल। हेडिंग को नोट कर लीजिए, फिर जानते हैं इसके बारे में। और बहुत ही इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है। अगर आपको याद होगा तो कल की क्लास थी शायद मेरी शाम को छह बजे वाली इकोनॉमी की पेड क्लास, जिसमें हमने ट्रेडिशनल एग्रीकल्चर के बारे में पढ़ा था। आप में से कोई स्टूडेंट है उस क्लास का, जब हम लोग परंपरागत खेती की बात कर रहे थे और बता रहे थे कि भारत के अंदर कई कल्चरल बिलीफ्स है, जहां पर क्या है, जहां पर हम लोग अपने खेती के लिए आज भी हमारे देवी देवताओं को याद करते हैं, है ना? तो याद है, तो ये न्यूज वहीं से कोरिलेट करते हैं हम लोग आज। अगर हम बात करें तो यहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर मणिपुर की एक आबादी, एक ट्राइब्स है जिसका नाम है जेलीलोंग। जेलीलोंग कम्युनिटी के द्वारा अपने हार्वेस्टिंग के यानी कि फसलों के कटाई के सीजन के बाद अपने देवता को शुक्रिया अदा करने के लिए मणिपुर का गान नवई फेस्टिवल का आयोजन किया जाता है। समझ में आया? अगर हम बात करें तो जिलोंग जो कम्युनिटी है इनके द्वारा, यहां पे आप देख सकते हैं जेलिंगजोंग जो कम्युनिटी है इनके द्वारा इस फेस्टिवल को हम लोग 4 January को हर साल मनाते हैं, जो कि 5 दिवसीय कार्यक्रम है, जहां पर ये लोग हार्वेस्टिंग के बाद यानी कि अपने फसल कटने के बाद अपने जो देवता हैं उनको खुश करने के लिए नाच गाना रंगारंग कार्यक्रम का आयोजन करते हैं। क्लियर? तो नोट कर लीजिएगा और इसको ट्रेडिशनल एग्रीकल्चर के रूप में दिखाइएगा कि हमारे ट्रेडिशनल एग्रीकल्चर में जब हम लोग लोहरी की बात करते हैं, ओनम की बात करते हैं, तो वहां पर हम लोग यहां पर हमारा मणिपुर का गान नगई फेस्टिवल जो कि जिलियांग ग्रोंग कम्युनिटी के द्वारा आयोजित किया जाता है। क्लियर? नोट कर लीजिएगा। समझ में आया सभी को? तो बस इसमें इतना ही याद रखना है, इससे ज्यादा यहां पर याद रखने की कोई भी आवश्यकता नहीं होती है। और इसके अलावा इसको अगर हम बात करें तो हम लोग फेस्टिवल ऑफ विंटर के रूप में भी जानते हैं, यानी कि सर्दियों का महोत्सव के रूप में भी या सर्दियों के त्योहार के रूप में भी हमारा जाना जाता है। ठीक है, नोट कर लीजिएगा। क्लियर?
चलिए बढ़ते हैं आज की हमारी लास्ट न्यूज पर। आज की हमारी लास्ट और आखिरी न्यूज निकल करके आती है 4 दिसंबर, यानी कि आज के दिन हम लोग वर्ल्ड ब्रेल डे मनाते हैं। वर्ल्ड ब्रेल डे की बात करें तो ये दिवस इसके जनक लुइस ब्रेल जी के जन्म दिवस के उपलक्ष्य में हम मनाते हैं। अगर हम बात करें तो लुइस ब्रेल जो हैं, जो हैं जिनका जन्म 4 जनवरी 1809 को हुआ था, वो हमारे क्या थे, दृष्टिहीन थे, यानी कि वो देख नहीं सकते थे। लेकिन उनके अंदर इनोवेशन यानी कि हमारे नवाचार की एक ऐसी कला थी जिसमें उन्होंने एक नई भाषा को जन्म दिया जो कि उन लोगों के लिए एक वरदान या मील का पत्थर साबित हुआ जो लोग देख नहीं सकते। तो इनके द्वारा एक हमारे डॉटेड उभरे हुए जो संकेत हैं जो हम पेपर में यूज करते हैं उसका जन्म दिया गया और ये आगे चल करके हमारा क्या है, एक नई भाषा के रूप में निकल करके आया जो कि मानवता को एक नया आयाम दिया और उन लोगों को जो लोग देख नहीं सकते उनको शिक्षा ग्रहण करने और क्या है हमारा ज्ञान देने के लिए आगे लाया गया। तो समझ में आया सभी को? तो यहां पर हमारा 4 जनवरी को जो ये दिवस मनाते हैं उसको मनाने के पीछे का हमारा उद्देश्य क्या है, क्लियर? अच्छा, मैंने दिसंबर लिख दिया क्या पीछे? रुको, हो सकता है मैंने बोला दिसंबर था कि जनवरी, बोला जनवरी था दिसंबर। चलिए, तो 4 जनवरी को हम लोग मनाते हैं, आज के दिन हम लोग इसको मनाते हैं। अच्छा, जनवरी बोला था, दिसंबर बोला था, ओके कोई बात नहीं। कई बार कमेंट देखते रहते हैं ना तो देखने और लिखने में कई बार अंतर हो जाता है, तो स्पेलिंग मिस्टेक्स और इन चीज पे थोड़ा इग्नोर किया कीजिए, सुनने पे ध्यान दिया कीजिए, है ना। चलिए, तो क्लियर है सभी को? हाँ, और एक चीज और आपके लिए खुशखबरी, इस साल इसकी थीम अभी तक घोषित नहीं हुई है। हर साल इसकी थीम डिक्लेयर होती है, लेकिन अभी तक इस साल इसकी थीम डिक्लेयर नहीं हुई है, ठीक है। और इसके अलावा अगर हम इस दिवस की बात करें तो यूनाइटेड नेशंस के द्वारा इस दिवस की शुरुआत जो है वर्ष 2019 से की गई है, यानी कि 2019 से हम लोग हर साल 4 जनवरी को लुइस ब्रेल जी को याद करते हैं, जिनके द्वारा ब्रेल भाषा को लाया गया था, ठीक है। कोई भी हमारी क्या था थीम यहां पर नहीं है, ठीक है। चलिए नोट कर लीजिएगा। खुशखबरी इसलिए है कि आपको थीम नहीं याद करनी पड़ेगी। आप लोग थीम याद करने में सबसे ज्यादा घबराते हैं, तो थीम याद नहीं करनी पड़ेगी, बस यही कारण है। क्लियर? तो ये हमारा आज का सेशन था जिसमें हमने आज के इंपॉर्टेंट न्यूज को कवर किया। चलिए बढ़ते हैं आज के हमारे अगले सेक्शन पर, जो कि अगला सेक्शन है हमारा एमसीक्यू क्विज का। तो पहला सवाल, इनमें से भारत के किस शहर में पहला ग्रीन हाइड्रोजन ब्लेंडिंग ऑपरेशन जो कि पाइप्ड नेचुरल गैस के लिए लाया गया उसकी शुरुआत हुई है? जैसलमेर, जबलपुर, बैंगलोर या फिर सूरत?
कौन सा गांव है बताइए, कौन सा गांव है? कवास गांव, वेरी गुड। गुजरात सूरत का कवास गांव के अंदर भारत का पहला हमारा जो है ग्रीन ब्लेंडिंग नेचुरल गैस का जो प्लांट है उसको लगाया गया। और किस कंपनी के द्वारा लगाया गया है? एनटीपीसी के द्वारा, है ना, नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन के द्वारा। अच्छा, कैसी पीएसयू है ये? भारत में हमारे तीन प्रकार की पीएसयू होती हैं, मिनी रतन, महारतन और नवरत्न। तो किसमें आती है? भारत में तीन प्रकार की पीएसयूज होती है पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस, उसमें किस प्रकार की, की पीएसयूज में आती है? महारत्न में, ठीक है, तो महारत्न पीएसयू है। अगला सवाल, भारत के किस राज्य में हमारा गान नई फेस्टिवल का आयोजन किया जा रहा है? मेघालय, असम, त्रिपुरा या फिर मणिपुर? बताइए कहां पर हमारा इसका आयोजन किया जा रहा है? तो अगर हम बात करें तो भारत के मणिपुर के अंदर इसका हमारा आयोजन किया जा रहा है, जो कि हमारा फेस्टिवल ऑफ विंटर के रूप में भी निकल करके आता है, जहां पर हमारी लोकल कम्युनिटीज अपने देवी देवताओं को हार्वेस्ट के बाद, यानी कि फसल की कटाई के बाद हमारा क्या है, उनको शुक्रिया अदा अदा करते हैं। अगला सवाल, इनमें से किस देश ने हाल ही में हमारी अध्यक्षता को ग्रहण किया है एशिया पैसिफिक पोस्टल यूनियन की? जापान, फ्रांस, भारत या फिर यूएसए? बताइए। तो भारत के पास ये मेजबानी आई है और एक साल के लिए भारत यहां पे क्या रहेगा, इसका अध्यक्ष के रूप में हमारा काम करेगा। अगला सवाल, इनमें से किस देश ने हाल ही में एक एटलस को लॉन्च किया है जो कि लाइफ स्टॉक डिजीज, जो कि टेसे मक्खी के द्वारा, है ना, टेसे मक्खी के द्वारा हमारा फैलाया जा रहा है, उसके लिए मैपिंग करेगा? युगांडा, इथोपिया, सेनेगल या फिर केन्या? बताइए। तो कौन सा देश है जहां पर सबसे अधिक हमारी पशु की आबादी है, है ना, पशुधन सबसे अधिक है, वो कौन सा है? इथोपिया है, ठीक है, याद रखिएगा इथोपिया। और लास्ट में, इनमें से किस तारीख को हम लोग वर्ल्ड ब्रेल डे मनाते हैं? विश्व ब्रेल डे हम लोग कब मनाते हैं? 9 दिसंबर, 31 दिसंबर, 1 जनवरी या फिर 4 जनवरी? बताइए। तो 4 जनवरी को हमारा <clears throat> वर्ल्ड ब्रेल डे को हम लोग हर साल ऑब्जर्व करते हैं। क्लियर, याद रखिएगा। और इसी के साथ साथ आज के सेशन से हमारा मुख्य परीक्षा का सवाल है, आपको बताना है या आपको उत्तर लिखना है 250 शब्दों में role of United Nations Security Council. United Nations की या संयुक्त राष्ट्र की जो सुरक्षा परिषद है उसकी भूमिका क्या है, इस पर आपको उत्तर लिखना है। तो इसका उत्तर लिख करके आप लोग डाउट सेक्शन में या फिर टेलीग्राम पर हमारे शेयर कर सकते हैं BYJU'S एग्जाम प्रेप के, और 250 शब्दों में आपको लिख करके इसको अपडेट कर देना है। तो इसी के साथ साथ आज का हमारा daily current affairs का ये सत्र यहाँ पे समाप्त होता है। I hope कि आप सबको यहाँ पर Current Affairs समझ में आई होगी, और इसके अलावा भी अगर आपको कोई डाउट या कंफ्यूजन है तो उसके लिए आप नीचे कमेंट बॉक्स में या फिर डाउट सेक्शन में अपने डाउट्स पूछ सकते हैं। तो इसी के साथ साथ आज के सत्र को यहाँ पे समाप्त करते हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट सेशन में। Till then bye bye, take care and all the very best. और इसी तरह हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, स्वस्थ रहिए और मस्त रहिए। धन्यवाद दोस्तों।